Nagpur शहर के उमरेड रोड पर बने शीतला माता मंदिर के पास निर्मल नगरी में उस समय हड़कंप मच गया जब कुछ स्थानीय लोगों को पेड़ों के पास कुछ अंडे दिखाई दिए। लोग सांप के अंडे समझे और घबरा गए। उन्हें डर था कि सांप भी अंडों के आसपास ही होगा, इससे उनकी जान को खतरा हो सकता है। सांप के अंडों की खबर से मंदिर के आसपास लोगों की भीड़ जमा हो गई।
आनन फानन में वन्य जीव विशेषज्ञ शंभम कृष्णराव को कॉल लगाकर मामले की जानकारी दी गई। सूचना मिलते ही सर्पमित्र शुभम पराले और सागर सावले अनिकेत सुरुशे द्वारा बताए गए पते पर निर्मल नगरी पहुंचे। उन्होंने वहां बगीचे के पास पेड़ों में अंडे को खोजना शुरू किया। करीब 16 अंडे सुरक्षित रूप से बाहर निकाले गए। सभी अंडों को प्लास्टिक के डब्बे में छेद करके अंदर रखा गया ताकि ऑक्सीजन का आवागमन बना रहे। इसके बाद इन अंडों को Nagpur वन विभाग के ट्रांजिट सेंटर को सौंप दिया। लोगों की जान में जान तब आई जब उन्हें पता चला कि अंडे सांप के नहीं गिरगिट के थे। वन्यजीव रेंजर शुभम पराले के मार्गदर्शन में यह काम किया गया। विशेषज्ञों के अनुसार अंडे की पहचान के लिए उसको प्राकृतिक आवास रखा जाता है। गिरगिट ज्यादातर रेत या मिट्टी खोदकर उसमें अंडे देती है। अंडे सेने के लिए वातावरण की गर्माहट अनुकूल होनी चाहिए। इसी आधार पर सभी 16 अंडों को रेत, छोटे-छोटे पत्थर, क्रीड़ा की हवा और गर्म वातावरण में रखा। करीब 24 घंटे बाद दो अंडों से दो चूजे बाहर निकले, जिनकी पहचान गिरगिट में की गई। कुछ समय बाद इनमें चूजे निकले। अब इन चूजों को पुनः जंगल में छोड़ा जाएगा ताकि वे अपना जीवन अच्छे से जी सके।